नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज हम लोग जानते हैं boilermountingsandaccessories। तो boilermounting सबसे पहले होती क्या है? तो boilermountings वो सारी चीज़ें हैं जो हमें सेफ्टी प्रोवाइड कराती हैं। Boiler जब काम करता रहता है तो उस टाइम जो भी सारी चीज़ें हमें सेफ्टी पर्पसेस के द्वारा रिक्वायरमेंट होती हैं, अगर ये चीज़ें नहीं रहेंगी तो boiler चला पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ये नेसेसरी सारी इन सारी चीज़ों का तो होना बहुत ज़रूरी है boiler की वर्किंग के लिए, ठीक है। और accessories क्या होती हैं? accessories इसकी इफ़िशियंसी बढ़ा देती हैं boiler में, मतलब इसकी खूबियाँ और इफ़िशियंसी बढ़ा देगी तो मतलब ये नहीं भी रहेगा तो काम चल जाएगा, लेकिन mountings का होना ज़रूरी है थोड़ा, ठीक है। तो फिर आइए देखते हैं हम लोग। तो सबसे पहले आते हैं हम लोग water level indicator. Water level indicator का काम क्या होता है कि जो भी वाटर लेवल है boiler के अंदर, उसी चीज़ को इंडिकेट करके बताता है कि कितना मतलब पानी boiler के अंदर भरा हुआ है, ठीक है। तो जैसे कि मान जाइए यहाँ पे ये boiler है, ठीक है, यहाँ पर, और नीचे यहाँ पर जैसा कि मैं यहाँ पे थोड़ा ड्रॉ कर देता, ये वाटर है, ठीक है। तो यहाँ से मतलब एक वो निकला रहेगा, कनेक्ट रहेगा, और ऊपर से उसके क्या होगी, स्टीम होगी, स्टीम होगी, जो कि boiler जो है गर्म होगा तो यहाँ पे स्टीम जनरेट होगी, तो जो स्टीम रहेगी वो इधर, तो यहाँ पे हमारा क्या रहता है, वाटर लेवल इंडिकेटर, और इससे हमें पता चलता है कि इसके अंदर कितना पानी भरा हुआ है, ठीक है। तो इसे आप हमारे स्क्रीन के लेफ्ट साइड में आप देख भी सकते हैं यहाँ पर। अब आते हैं हम लोग प्रेशर गॉज पे। प्रेशर गॉज का क्या काम होता है कि किसी भी फ्लूइड का एक सरफेस पे कितना प्रेशर है, ठीक है, किसी भी फ्लूइड का एक सरफेस पे वो कितना प्रेशर लगा रहा है, मतलब कितना प्रेशर जनरेट कर रहा है फ्लूइड, तो इस चीज़ को नापने के लिए हम लोग प्रेशर गॉज का इस्तेमाल करते हैं, जो कि उसके स्टीम, जो इसका स्टीम का हिस्सा रहता है boiler का, उसी के ऊपर यहाँ पर वो लगा रहता है, ठीक है। आप, अ, स्क्रीन पे देख सकते हैं उसे, हम्म, राइट साइड में मेरे। फिर हम आते हैं सेफ्टी वॉल्व। सेफ्टी वॉल्व जैसा कि हम लोग हमेशा से देखते आए हैं, ये प्रेशर कुकर में और बाकी भी कई जगहों पर ये लगा रहता है, ठीक है। इसका काम क्या होता है? इसका काम ये होता है कि जब बहुत ही ज़्यादा ट्रिमेंडस अमाउंट ऑफ मतलब हीट जनरेट हो गई या फिर बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे boiler में आ गई, तो होगा क्या कि ये अचानक से खुल जाता है, ठीक है, खुल जाता है और वहाँ से जो भी स्टीम रहेगी वो एटमॉस्फेयर में तुरंत रिलीज़ होने लगेगी। ये ब्लास्ट करने से मतलब boiler के और बाकी सारी चीज़ों को देखते हुए सेफ्टी वॉल्व लगाया जाता है उसमें कि boiler एट लास्ट में ब्लास्ट ना करे और विस्फोट ना करे और कुछ मतलब तबाही अगल बगल ना मचे। तो इसको देखते हुए स-, हम लोग सेफ्टी वॉल्व का इस्तेमाल करते हैं और सेफ्टी वॉल्व होना बहुत ज़रूरी है। ये कम से कम दो ड्रम के ऊपर होती है और एक जो मेन स्टीम हेडर होता है, जो दो ड्रम होते हैं उसके ऊपर होनी चाहिए, और एक स्टीम हेडर के ऊपर तो कम से कम होनी ही चाहिए, ठीक है।
ये भी तीन तरह की होती है, dead weight safety valve, lever safety valve, spring rotate safety valve, और भी कई तरह की होती है। आप जा कर के इसके बारे में पढ़ सकते हैं डिटेल में, ठीक है। अब आते हैं हम स्टीम स्टॉप वॉल्व, ठीक है। स्टीम स्टॉप वॉल्व होता क्या है कि जब हमारा boiler रहता है, जो हमारा boiler है, तो boiler से जो स्टीम निकलेगी, जो स्टीम जनरेट होगी, ठीक है, जो स्टीम निकलेगी, इसको जो रेगुलेट करना है कि मतलब कितनी स्टीम यहाँ से भेजी जाएगी आगे टरबाइन में, ठीक है, और कितनी रोकी जाएगी, नहीं, नहीं भेजी जाएगी, तो इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए हम लोग किस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, स्टीम स्टॉप वॉल्व का, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसका फिगर भी स्क्रीन पर। फिर आते हैं blow off cock. Blow off cock क्या होता है कि जो boiler होता है इसके अंदर बहुत सी गंदगी इकट्ठा हो जाती है, तो इसकी सफाई के लिए, इस गंदगी की सफाई के लिए हम लोग ब्लो ऑफ कॉक का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इस ब्लो ऑफ कॉक से जितनी भी इसके अंदर गंदगी रहेगी boiler में और बाकी सारी चीज़ें, उसको हम लोग साफ़ कर देंगे। तो आइए अब हम लोग देखते हैं फीड चेक वॉल्व। तो होता क्या है कि जैसा कि यहाँ पे मैं यहाँ पर एक ये, ये हम लोग अज्यूम करते हैं जैसे कि कोई टैंक है या फिर ये पंप है, वो आ रहा है पानी यहाँ से, तो हमें इसे boiler में पहुँचाना है। तो boiler में पहुँचाना है तो यहाँ पर मतलब किस फीड रेट से भेजा जाए, क्योंकि boiler के अंदर टेम्परेचर ज़्यादा है, प्रेशर भी ज़्यादा होगा। जब टेम्परेचर इतना ज़्यादा है यहाँ पर और तो प्रेशर भी जाहिर सी बात है ज़्यादा होगा। तो जब प्रेशर ज़्यादा होगा तो जो पानी है इसमें हाई प्रेशर इधर है, लो प्रेशर इधर है, तो हाई प्रेशर की वजह से इधर उल्टा आने लगेगा। तो हमें उल्टा नहीं, हमें जब तक कि पानी को ऊपर पहुंचाना है तो हमें यहाँ से पता चलता है कि कितनी प्रेशर के साथ ऊपर भेजना है। अब होता क्या है कि यहाँ पर एक वॉल्व लगा रहता है जिसको हम लोग कहते हैं फीड चेक वॉल्व। अब होता क्या है कि अगर अगर प्रेशर boiler का ज़्यादा है और इधर का कम है, और इस केस में अगर वो वापस से boiler से ही जो हाई प्रेशर का जो वो वाटर है वो वापस आने लगेगा, तो इस केस में करता क्या है ये फीड चेक वॉल्व तुरंत ब्लॉक कर देता है उसे। ऐसा सिस्टम लगा रहता है कि वो तुरंत ब्लॉक कर देता है। और इधर से जब मतलब एक डायरेक्शन में ही वाटर का इसमें फ्लो होता है, यानी boiler में जा ही सकता है, boiler से वापस नहीं आ सकता है। तो यही काम रहता है हमारे फीड चेक वॉल्व का, ठीक है। और फ्यूजिबल प्लग, अंतिम में देखते हैं हम लोग फ्यूजिबल प्लग। फ्यूजिबल प्लग का क्या काम होता है कि ये boiler पे लगा रहता है और जब भी boiler में अगर पानी कम हो गया, पानी कम होने की वजह से होता क्या है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई रेस कर जाता है। रेज हो जाने की वजह से होता क्या है कि जो हमारा boiler है वो फट सकता है और बहुत सारी कैजुअलिटीज़ हो सकती हैं। तो इन कैजुअलिटीज़ से बचने के लिए एक फिजिबल प्लग लगाया जाता है, ठीक है। और मतलब boiler तो फट ही सकता है, साथ में इसमें जो भी मतलब टरबाइंस तक जाने के लिए जो भी स्टीम को भेजने के लिए जो पाइप लगी हैं वो ना फटें और फिर उसके बाद ये ना बर्बाद हो boiler, मतलब इतना सारा नुकसान ना हो, तो इसके लिए फ्यूजिबल प्लग। तो फ्यूजिबल प्लग का बेसिकली होता क्या है कि ये ऐसा ऐसे मेटल का बनाया जाता है कि मतलब जितना ये boiler पाइप्स टरबाइन की जो ब्लेड्स हैं झेल सकती हैं जिस टेम्परेचर को, उससे कम ही टेम्परेचर ये झेल सकता है। और ये होता क्या है कि ये पहले ही गल जाता है, ठीक है, जिसके कारण इन सारी चीज़ों से बचा जा सकता है। तो यही हमारा काम रहता है फ्यूजिबल प्लग का। तो फ्यूजिबल प्लग हमारा बेसिकली बना रहता है ब्रास का, ब्रोंज का और भी कुछ चीज़ों का बना रहता है। तो ठीक है, ये होती हैं हमारी सारी boiler mountings. तो boiler mountings में बेसिकली यहाँ पे हम लोगों ने यही सारी चीज़ें पढ़ी हैं और बस ये चीज़ आप मतलब ध्यान में रखिएगा कि स्टीम स्टॉप और स्टीम स्टॉप का क्या काम होता है कि स्टीम को जो भेजता है boiler से, स्टीम जो भेजी जाती है उसको ये रेगुलेट करता है, चेक करता है। और फीड चेक वॉल्व क्या होता है कि जो पानी जो आ रहा है boiler के अंदर, इसको मतलब ये चेक करता है कि एक ही डायरेक्शन में है कि नहीं। तो यही इसका काम रहता है। प्रेशर गॉज आप जान ही रहे हैं कि कितना प्रेशर है वाटर का। सेफ्टी वॉल्व, जैसा कि मैंने प्रेशर कुकर का एग्जांपल लेकर के बताया, ये समझाया है कि सेफ्टी वॉल्व बहुत ज़रूरी है, ये पहले ही खुल जाता है, ठीक है। और ये दो ड्रम के ऊपर और में एक मेन स्टीम हेडर के ऊपर लगी रहनी चाहिए। ब्लो ऑफ कॉक सफाई करने का काम करता है, मतलब उसके अंदर। Water level indicator, water level कितना है उसके अंदर इंडिकेट करता है, ठीक है। तो फिर अब हम लोग आते हैं boiler accessories के ऊपर, ठीक है। तो boiler accessories के लिए जैसा कि मैंने पहले ही कह रखा है कि ये कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन इफ़िशियंसी को इम्प्रूव करना है हमें, तो फिर मतलब हम इन सारी accessories का भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए होता क्या है, इफ़िशियंसी को इम्प्रूव करना है तो करना क्या रहता है हमें कि प्रेशर बढ़ाना है या तो टेम्परेचर बढ़ाना है। प्रेशर बढ़ा देंगे तो कम टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि जैसे जैसे प्रेशर बढ़ेगा वैसे वैसे टेम्परेचर भी बढ़ेगा। तो जैसा कि इन लोग की जो मतलब ये जो पावर प्लांट की जो साइकिल होती है, जब ये वेपर डोम होता है, जो उसका वेपर डोम होता है, तो आप यहाँ पे देख लीजिए, इतना अगर हम लोग यहाँ, यहाँ टेम्परेचर रखेंगे तो यहाँ पे हम लोग को मतलब कम प्रेशर पे तो हमें ज़्यादा देना पड़ेगा, ज़्यादा वहाँ से मतलब काम करना पड़ेगा। फिर उस यहाँ पे रखेंगे तो यहाँ से कम हम लोग को वो करना पड़ेगा, ठीक है, मतलब वा वापस से कम कंडेंस करना पड़ेगा। यहाँ पे रहेगा तो एकदम ही कम हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि रैंकाइन साइकिल में हम लोग इसे ड्रॉ कर रहे थे इन सारी चीज़ों को, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर भी आप चीज़ों को समझते जाइए। तो होगा क्या कि यहाँ पे जो हम लोग का इकोनोमाइज़र है, वापस से वो जो पानी रहेगा जो उसको, तो उसको हीट करने का काम करेगा। तो याद करिए इकोनोमाइज़र हम लोग अभी मैंने पढ़ाया था थोड़े समय पहले किस पावर प्लांट में, बाइनरी वेपर पावर प्लांट साइकिल में, ठीक है। तो फिर होगा देखिए इसी में, यहाँ पर देख सकते हैं जैसा कि इकोनोमाइज़र का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। होता क्या है कि यहाँ से देखिए ये जैसे मरकरी का यहाँ से कर रहा है तो मरकरी से जो ये मतलब पानी निकला हुआ है ये यहाँ से आता है सुपर हीटर में, सुपर हीटर से आता है टरबाइन में, टरबाइन में यहाँ से होता क्या है कि काम करता है, काम करता है तो फिर उसके बाद ये अपनी एनर्जी रिलीज़ कर देता है। फिर उसके बाद आता है कंडेंसर में जहाँ पे ठंडा होता है, फिर पंप की मदद से इसी पानी को फिर से हम लोग इकोनोमाइज़र में भेजते हैं। तो इकोनोमाइज़र में जाने के बाद से फिर से ये गर्म हो जाता है। अब इससे हमें जो थोड़ी थोड़ा बहुत बची कुची जो हम लोग को इसको मतलब गर्मी देनी रहती है वो इधर कंडेंसर से दे देते हैं, मतलब कंडेंसर मरकरी कंडेंसर से, ठीक है। फिर उसके बाद आकर के सुपर हीटर, तो मतलब हीट करने का एक तरह से ये काम करता है, ठीक है। तो इस accessories से होता क्या है कि हमें कम हीट देना पड़ता है। बिल्कुल उसी तरह से होता क्या है कि हमारा ये जो एयर प्री हीटर होता है, एयर प्री हीटर में क्या होता है कि कोई भी मतलब जैसे कि जो इकोनोमाइज़र से और बाकी सारी चीज़ों की मदद से जो भी मतलब हम लोग हीट बनाए हैं, प्रोड्यूस किए हैं वाटर के अंदर। अब होता क्या है कि वाटर के अंदर हम लोग हीट बनाए हैं और वाटर को हमको और भी ज़्यादा हीट करना है, तो हीट करने की करने के लिए जो एयर होता है उसको पहले से ही हम लोग हीट करके भेजते हैं। हीट करके भेजते हैं तो उसमें होता क्या है कि मॉइस्चर नहीं रहता है, तो मॉइस्चर नहीं रहता है जिसकी वजह से एयर जो मतलब ये जो boiler है यहाँ पे जो हम लोग एयर यहाँ से जो भेजेंगे तो उसको पहले से ही हम लोग हीट करके भेजेंगे। जब हीट करके भेजेंगे एयर प्रीहीटर के द्वारा तो फिर उसके बाद होता क्या है कि इसमें से मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा। मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा तो यहाँ जाएगा तो फिर हमें जो भी मतलब वो कम हीट थोड़ी मतलब जैसे जितनी boiler को देनी पड़ रही थी पहले से, मतलब जितना ईंधन लग रहा था उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम लगेगा। तो जो एयर इसके अंदर हम लोग यहाँ पे डालेंगे तभी ना मतलब यहाँ पे ये स्टीम में कन्वर्ट होगा, तो फिर ये मतलब कम पहले से ही हीट करके इसको डालेंगे, ठीक है। फीड वाटर हीटर मतलब जो पानी इसमें डालेंगे इसे पहले से ही मतलब हम लोग हीट करेंगे सुपर हीटर के द्वारा और बाकी सारी चीज़ों के द्वारा। जो पानी इसके अंदर डाला जाएगा boiler के अंदर, इसको पहले से ही हम लोग हीट करके डालेंगे। फीड पंप, फीड पंप भी हमारी एक accessories है कि मतलब जो पंप है, पंप, पंप का क्या काम है, प्रेशर को इंक्रीज़ कर देगा। प्रेशर को इंक्रीज़ कर देगा तो फिर हमारा ऑलरेडी टेम्परेचर इंक्रीज़ हो जाएगा। टेम्परेचर इंक्रीज़ हो जाएगा तो फिर हमें कम काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो पंप रहेगा तो पंप प्रेशर को इंक्रीज़ करेगा। तो ये सारे भी चार वो मतलब accessories हैं, तो इसे भी आप देख लीजिए, ठीक है। Thank you everyone for watching my video and please subscribe my channel. ये पुरानी वीडियो है, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप इन सारी वीडियोस को भी जा कर के ज़रूर देखें, ठीक है। Thank you everyone.